दोस्तों, बिहार दरोगा भर्ती संबंधित चलिए न्यूज़ देख लीजिए। आप सभी नई भर्ती का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, आखिर भर्ती आएगी कब? तो चलिए आज के रेट का न्यूज़ देख लीजिए। यह हिंदुस्तान का न्यूज़ है। आप देखिएगा तो पिछले पाँच साल से दरोगा की रेगुलर रूप से भर्ती हो रही है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले चार से पाँच साल पर एक बार भर्ती दी जाती थी। पहले बिहार एसएससी के माध्यम से भर्ती होती थी। तो पिछले अगर आप पंद्रह साल में देखिएगा तो 2011 में बिहार एसएससी के माध्यम से भर्ती आई थी। फिर 2014 में सेकेंड सीजीएल द्वितीय स्नातक स्तरीय में भी दरोगा का 600 पोस्ट शामिल था। तो इस तरह से पहले भर्ती होती थी। फिर इसके बाद बीपीएसएससी आयोग का गठन किया गया 2017 में और इसके बाद आप देखिएगा तो रेगुलर रूप से दरोगा की भर्ती हो रही है। और इस साल आप लोग इंतजार कर रहे हैं कि आखिर भर्ती आएगी कब, कितने पदों पर भर्ती आएगी, उसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। आगे एक आप लोगों को नोटिफिकेशन भी दिखाएंगे, उसको भी आप देख लीजिएगा, साथ ही न्यूज़ के बारे में भी। तो बीपीएसएससी आयोग की ओर से पहली बार नोटिफिकेशन 2017 में जारी किया गया था। फिर 2018 में भर्ती नहीं दिया गया था, फिर 2019 में। पिछला जो 2017 वाला भर्ती था ये 2018 में चल ही रहा था, इस कारण से भर्ती नहीं दिया गया था। और 2019 में जो भर्ती दिया गया था अगस्त 2019 में, ये भर्ती पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अगस्त 2019 में भर्ती आई थी और यह जो भर्ती था चौबीस सौ छियालीस पोस्ट पर, चौबीस सौ छियालीस पोस्ट पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। इसके बाद 2020 में फिर से अगस्त में ही भर्ती दिया गया था और 2020 में ही अगस्त महीना में भर्ती दिया गया था। ये भर्ती अभी चल ही रहा है, पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ है, फाइनल स्टेज में अभी फिजिकल चलेगा। इसके बाद ये भर्ती पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद 2021 में इसलिए नहीं आया कि कोरोना के कारण से 2020 वाला जो भर्ती था इसका एग्जाम नहीं हुआ था। एग्जाम जो है दिसंबर 2021 में लिया गया, लगभग डेढ़ साल लेट से एग्जाम लिया गया। और जैसे ही एग्जाम लिया गया इसके बाद बीपीएसएससी आयोग की ओर से देखिएगा तो बिल्कुल रिकॉर्ड समय में सारा कुछ प्रक्रिया कंप्लीट किया गया। दिसंबर में एग्जाम लिया गया और दो महीने में ही फरवरी में इसका रिजल्ट दे दिया गया पीटी एग्जाम का। पीटी एग्जाम का जैसे ही रिजल्ट आया दो महीने में मेंस एग्जाम ले लिया गया। आप देख सकते हैं अगर आप नए छात्र हैं तो जब भर्ती आती है तो बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलता है। इस साल 2022 में जो भर्ती आने वाली है तो इसमें आप लोगों को ये नहीं है कि साल दो साल का समय मिल जाएगा, आप अच्छे से तैयारी कर पाइएगा। इस बार आपको पीटी एग्जाम में भी बहुत कम समय मिलेगा, मेंस एग्जाम में तो बहुत कम समय दिया ही जाता है। पीटी एग्जाम जैसे ही होता है आप देखिएगा पिछली भर्ती का बाईस सौ तेरह का दो महीने में इसका रिजल्ट दिया गया, फरवरी में रिजल्ट आ गया। इसके बाद दो महीने में यानी अप्रैल लास्ट में 24 अप्रैल को मेंस एग्जाम लिया गया और मेंस एग्जाम का रिजल्ट मात्र 12 दिन में ही दे दिया गया। 6 मई को रिजल्ट जारी किया गया और इसके बाद एक महीने में ही फिजिकल लिया जा रहा है। फिजिकल के लिए जो समय दिया गया 10 जून से और ये जून लास्ट तक पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा फिजिकल, यानी जून महीने में ही फिजिकल सभी कैंडिडेट का कंप्लीट हो जाएगा। लगभग यहाँ पर 20 दिन फिजिकल चलेगा और फिजिकल जैसे ही कंप्लीट होगा फिर डेढ़ महीने में इसका मेरिट भी आ जाएगा। तो अभी जो बाईस सौ तेरह पोस्ट वाला जो भर्ती चल रहा है इसका मेरिट लिस्ट जो है अगस्त में आ जाएगा और इसके बाद ये भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। और अब जो यहाँ पर जिस स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हुआ है, चाहे बीटी एग्जाम में या फिर मेंस एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ या फिर फाइनल सिलेक्शन से वंचित हो गए हैं, तब ये सब छात्र और साथ में जो नए छात्र हैं नई भर्ती का वेट करेंगे कि नई भर्ती आएगी तो उसमें अच्छे तरीके से तैयारी करेंगे और सिलेक्शन लेंगे। तो चलिए पहले आप आगे आप लोगों को ये नोटिस भी दिखाएंगे। पहले आप आज के रेट का न्यूज़ देख लीजिए। ये जो न्यूज़ है हिंदुस्तान का न्यूज़ है और आज के रेट का यहाँ पर देखिएगा तो एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर तक की संविदा पर नियुक्ति का रास्ता साफ। तो इस न्यूज़ से क्या आप लोगों पर इफेक्ट पड़ेगा, नई भर्ती पर क्या कुछ इफेक्ट पड़ेगा, इसके बारे में भी बताएंगे। क्या इसे नई भर्ती पर भी रोक लगा है, क्या कुछ पूरी जानकारी आगे आप लोगों को देने वाले हैं। नोटिफिकेशन दिखाएंगे, फिर आपको सारा कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा ये जो भर्ती की जा रही है, जो रिटायर्ड पुलिसकर्मी है, अगर कोई कांस्टेबल है तो उसको कांस्टेबल पोस्ट पर भी भर्ती की जाएगी। इसमें नए लोगों को नहीं लिया जा रहा है, जो रिटायर्ड हो गए उसको एक साल के लिए लिया जा रहा है। तो यही आपके लिए गुड न्यूज़ है यहाँ पर कि ये नहीं है कि उसको पाँच से दस साल काम करवाया जाएगा, सिर्फ एक साल के लिए लिया जा रहा है। और यहाँ पर गवर्नमेंट को ऐसा रूल नहीं लाना चाहिए था, जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट करना चाहिए था और नई भर्ती देना चाहिए था, जिससे बेरोजगार छात्रों को मौका मिले। और इसी के बारे में यहाँ पर देखिएगा तो नियुक्ति करने का रास्ता साफ हो गया है। एएसआई से इंस्पेक्टर तक को संविदा पर लिए जाने के लिए पुलिस मुख्यालय ने सरकार के दिशा निर्देश के तहत मापदंड तय कर दिए। सिर्फ उन्हीं सेवानिवृत्त पुलिस कर्मियों को इस नियुक्ति का लाभ मिलेगा जिन्होंने इससे पहले संविदा पर काम नहीं किया है। और इससे पहले भी पुलिस मुख्यालय ने आवेदन मांगा था पर किसी की संविदा पर नियुक्ति नहीं हुई थी। तो ये जो नियम लाया गया है दिसंबर 2021 में। और इसके बाद देखिएगा पुलिस मुख्यालय के मुताबिक फिलहाल संविदा पर उन्हीं पुलिस कर्मियों सहायक अवर निरीक्षक एएसआई का पोस्ट है, इसके बाद एसआई का पोस्ट है और इंस्पेक्टर का पोस्ट हो गया। तीन तरह का इसमें पोस्ट है। अभी डीएसपी के लिए कुछ निर्णय नहीं लिया गया है। और एक सप्ताह पहले कांस्टेबल से रिलेटेड भी न्यूज आया था कि कांस्टेबल का भी यहाँ पर संविदा पर भर्ती किया जाएगा। तो कांस्टेबल में भी जो पहले से रिटायर्ड है कांस्टेबल पोस्ट से उसी को लिया जाएगा और हेड कांस्टेबल पोस्ट हो गया, एएसआई, एसआई और इंस्पेक्टर, ये सब पोस्ट है तो नियोजित किया जाएगा। और जो एक अप्रैल 2020 से लेकर के 31 अगस्त 2020 के बीच बिहार पुलिस से सेवानिवृत्त हुए हैं। और यह नियोजन प्रोन्नति कोटा के रिक्त पदों के खिलाफ होगा। आदेश जारी होने की तिथि से मात्र एक वर्ष के लिए प्रभावी होगा। और आप देखिएगा यहाँ पर एक और चीज़ जुड़ा हुआ, यदि एक वर्ष के अंदर संबंधित पद पर नियमित नियुक्ति, अभी दरोगा की भर्ती हो रही है तो अगर कोई सब इंस्पेक्टर का सिलेक्शन हो जाता है तो यहाँ पर जो भी सिलेक्शन हुआ है उस पोस्ट पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर उसका कॉन्ट्रैक्ट स्वतः खत्म हो जाएगा, उसको हटा दिया जाएगा और नए लोगों को लिया जाएगा। तो यही यहाँ पर गुड न्यूज़ है कि इससे आप लोगों पर कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर ये नियम नहीं रहता तब आप लोगों पर इफेक्ट पड़ता और नई भर्ती नहीं के बराबर होता। तो इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर है कि यहाँ पर नई भर्ती बिल्कुल आएगी। और ये जो होगा देखिएगा तो 18 जून तक कर सकेंगे आवेदन। तो ये आवेदन ऑफलाइन माध्यम से ही होगा, जहाँ से रिटायर्ड हुए हैं जिस जिला इकाई से वहीं पर आवेदन देना है। और यहाँ पर देख लीजिए जे एस गंगवार जी का क्या यहाँ पर बयान है, एडीजी मुख्यालय की ओर से भर्ती संबंधित सारा कुछ निर्णय इन्हीं के द्वारा लिया जाता है। तो यहाँ पर एक कन्या पुलिस पदाधिकारी जो 1 अप्रैल 2020 से 31 जुलाई 2021 के बीच सेवानिवृत्त हुए हैं, उन्हें सरकार के नियम के तहत दोबारा पुलिस में काम करने का अवसर दिया जा रहा है। सरकार की ओर से निर्णय इसलिए लिया गया है कि पर्याप्त संख्या में पुलिस बल रहे। आप देखिएगा तो हर साल हजारों की संख्या में पुलिसकर्मी रिटायर्ड होते हैं और यहाँ पर उस अकॉर्डिंग भर्ती नहीं हो पाता है, तो इस कारण से यहाँ पर यह निर्णय लिया गया कि एक साल तक हम कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर उसे फिर से काम करवाएंगे। और ये सभी के लिए कंपलसरी नहीं है। अगर जो चाहेगा पुलिसकर्मी ज्वाइन करना तो ज्वाइन करेगा, उसको लगभग तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये वेतन दिया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के अकॉर्डिंग। बाकी पेंशन जो मिल रहा है पेंशन मिलेगा ही। और यहाँ पर देखिएगा तो स्वास्थ्य और काम के इच्छुक पुलिसकर्मी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारा कुछ देख ले। बाकी एक नोटिफिकेशन आप देखिएगा तो यह बिहार पुलिस मुख्यालय का है, इसी नोटिफिकेशन के माध्यम से यहाँ भर्ती की जाएगी। तो ये यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जुलाई 2021 में निर्णय लिया गया था। यह निर्णय जो है देखिएगा पुलिस पदाधिकारी कर्मियों, जिसमें पुलिस निरीक्षक से सिपाही यानी कांस्टेबल से लेकर इंस्पेक्टर तक का पोस्ट इसमें शामिल है। अभी जो हायर लेवल का पोस्ट होता है डीएसपी, ये सब के लिए ये नियम अभी नहीं लागू किया गया। Constable, head constable, ASI, SI और इंस्पेक्टर, ये सब पोस्ट के लिए अभी ये नियम लाया गया है। तो ये नियम के बारे में यहाँ पर देखिएगा तो पहले भी गाइडलाइंस यही आया था, एक अप्रैल 2020 से लेकर के 31 जुलाई 2021 तक सेवानिवृत्त पुलिसकर्मी एक साल के लिए यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जॉब कर सकते हैं। और यहाँ पर सबसे मेन जो है तीसरा नंबर पॉइंट है, यह संविदा नियोजन आदेश निर्गत होने की तिथि से मात्र अगले एक वर्ष तक के लिए प्रभावी होगा। और यदि एक वर्ष के अंदर संबंधित पद पर नियमित प्रोन्नति या फिर नियुक्ति से सुयोग्य कर्मी उपलब्ध होते ही यह संविदा नियोजन स्वतः समाप्त हो जाएगा। तो अगर आप नए छात्र हैं तो बिल्कुल आपको इससे घबराना नहीं है। नीतीश कुमार जी की ओर से स्पष्ट कहा गया है कि बिहार में बहुत ज़्यादा पुलिसकर्मी की बहाली होगी। और इस न्यूज़ से रिलेटेड आप लोगों को पहले भी बताए थे। यहाँ पर आप देखिएगा तो नई भर्ती बिल्कुल आ रही है। बिहार में एक लाख प्रति व्यक्ति पर एक सौ पैंसठ से 170 पुलिसकर्मी। ये जो अभी भर्ती किया जा रहा है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, ये टेम्प्रोरी है कि जिससे यहाँ पर पुलिसकर्मी बहुत ज़्यादा कमी ना हो और जैसे नियमित नियुक्ति होगा उन सभी को हटा करके फिर यहाँ पर जो रेगुलर बेसिस पर है यहाँ पर किया जाए। लेकिन सरकार को यहाँ पर यह प्राथमिकता देनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा नए पदों पर भर्ती हो। दरोगा की जो भर्ती है हर साल भर्ती आए, 2022 में तो आ ही रही है, 2023-24 में भी भर्ती रेगुलर रूप से दिया जाए, बिहार पुलिस कांस्टेबल की भर्ती दिया जाए। यहाँ पर जो दिक्कत हुआ है 2021 में कोरोना के कारण से सारा कुछ क्लियर नहीं हो पाया था, इसी कारण से आप देखिएगा तो, नहीं तो सरकार का यही था कि हर साल हम भर्ती करके बिहार में जो भी दरोगा और पुलिसकर्मी कांस्टेबल का पोस्ट खाली है सभी को भरा जाए। बिहार पुलिस कांस्टेबल का भी इसी तरह से हर साल भर्ती दी जाती थी, लेकिन 20 के बाद 21 में नहीं दिया गया और दरोगा का भी भर्ती नहीं आया, पिछला भर्ती कंप्लीट नहीं होने के कारण से। तो पिछली बार आप देखिएगा तो अगस्त 2019 में भर्ती आई थी, फिर अगस्त 2020 में भर्ती दिया गया था और इस साल भी 2022 में भर्ती आ रही है। तो 2022 में आप लोगों का ये डाउट होगा क्या इस बार भी अगस्त 2022 में ही भर्ती आएगी? अगस्त से पहले ही भर्ती आ रही है, इसी महीने के लास्ट में जून में भर्ती आ रही है। अगर जून में नहीं आता है तो हर हाल में जुलाई में भर्ती आ जाएगी, इससे अधिक देरी नहीं होगा। अगर बहुत देर देरी किया जाता है तो फिर यहाँ पर 2022 में जो भर्ती दी जाएगी फिर ये भी देरी हो जाएगा और फिर 2023 वाला भर्ती में भी लेट हो सकता है। अभी हर साल भर्ती करना पड़ेगा, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की ओर से स्पष्ट कहा गया था।
और यहाँ पर डीजीपी का भी बयान देख सकते हैं, एक लाख पुलिसकर्मियों की होगी बहाली। ये जो कहा गया था नई बहाली के बारे में कि कांस्टेबल से लेकर के सब इंस्पेक्टर सभी का नई बहाली करेंगे, जिससे बिहार में पर्याप्त संख्या में पुलिस बल हो। ये सब न्यूज़ दो महीना पहले का ही है, मार्च का ही है, बाकी भर्ती आ रही है। तो यहाँ पर आप लोगों का सबसे बड़ा डाउट ये है, जो अभी जो न्यूज़ आया था कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर बहाली, तो क्या इससे नई भर्ती पर इफेक्ट पड़ेगा? तो अभी तो फिलहाल नई भर्ती पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, नई भर्ती रेगुलर रूप से बिल्कुल आएगी। अभी सरकार की ओर से टेम्प्रोरी ये निर्णय लिया गया है कि बहुत ज़्यादा पुलिसकर्मियों की संख्या बिहार में खाली ना हो, क्राइम पर रोक लगे। अगर पर्याप्त संख्या में पुलिस बल रहेगा तभी तो रोक लगेगा। तो नई भर्ती बिल्कुल आ रही है, इसी महीने के लास्ट तक आ रही है। अगर इस महीने के लास्ट में नहीं आती है तो जुलाई में हर हाल में भर्ती आ जाएगी। और जैसे ही भर्ती आएगा इसका चार महीने में पीटी एग्जाम ले लिया जाएगा। इस बार आपको छः महीने साल भर का समय नहीं मिलने वाला है। और पीटी एग्जाम आप देखिएगा तो बहुत हार्ड क्वेश्चन पूछा जाने लगा है। इस बार टोटल 100 में से 60 क्वेश्चन ही नॉर्मल था जो आप लूसेंट या क्रॉन बुक से पढ़कर जाते हैं। बाकी 40 क्वेश्चन टफ लेवल का ही था जिससे आप परिचित नहीं थे, ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था। फिर भी आप देखिएगा कटअप तो इकसठ पॉइंट फाइव गया था 100 में से। क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, मार्क्स की नहीं। मार्क्स अगर आप निकालना चाहते हैं तो इसका डबल कर सकते हैं, इस तरह से देखिएगा। और मेंस एग्जाम में भी इस बार अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था और फिर भी कट ऑफ जो है चौहत्तर पॉइंट सेवन गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दिनों दिन कंपटीशन बहुत ही हाई चला गया है, इसलिए आप लोगों को अच्छे तरीके से तैयारी करना पड़ेगा। तो आप अपने दिमाग से नई भर्ती को लेकर डॉट या जो भी आपका डॉट है इसको दिमाग से निकाल दीजिए, आप अच्छे तरीके से तैयारी में लग जाइए। भर्ती एक महीने में आ रही है और भर्ती जैसे ही आएगी बहुत अधिक आपको समय नहीं मिलेगा। अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन आपका हो पाएगा। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं जरूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।